हेलो फ्रेंट्स वेलकम बेक तो माई परिछा ब्लोग चेनल दोस्तों आज सब को पताए कि आज क्रिस्मस का दीन है और इसके साथ हम लोग गाउं में सारे बच्चे रेडी हो चुके हैं पिकनिक मनाने के लिए देख सकते हैं यह सारे लोग रेडी हो चुके हैं सब कोई अप जगा पुर्ए गाओं का सामने में है नदी के सामने मनाने वाले हैं तो बने रहे वीडियो में अगे मैं आपको बताएंगे कि किस तरीके से पिकनिक को आप पनेंगे उल्यक्त करने वाले है तो चलिए चलते हैं टत आपका थिल फो फो टॉलो पार को हुआ में पडिए यह क्या पेड़ है अमरूद पेड़ अमरूद हुआ है तो कैसा लग रभोगो आपको पिकनिक में जाने के लिए मज़ा लग रहे हैं आप हर साल आएंगे तो पिकनिक मनाने के लिए आप क्या पगड़े है धुरूप चिकन कितना केजी है चिकन पर उठाने नहीं सकरे ना बहुत बार ही है आज खाने सकेंगे तो 10 केजी चिकन है एक एक केजी खा सकेंगे तो आप लोग अच्छा नहीं कहता है विद्ध अच्छा लगरा और क्या क्या प्लों क्या लाएं है तो दुदा दिखागे कपड़ा सब तब नहाने को प्लानिंग वहीं पहा है क्या हाँ चलिए तब देख सकते हैं दोस्तों यह नदी के उस पार अभी हम लोग जाने वाले हैं यह नदी है मुझे भी चटाई पकड़ा दिया है हम भी जा रहे हैं चटाई ले करके तो जा रहे हैं हम भी चटाई पकड़के बोसतर अलब आगे निकल गए हैं है कि किनिक और नदी के किनारा ना हो किनारी अगर ना हो तो क्या मज़़ा है मैं भालू निकलता है बोल रहा है हा आती भी निकलता है मैंने तो जूता पहन के रखा है सामने में नजी में पानी में पेर भीन सकता है देख रहे हैं पानी बहुत थंडा भी है और साप भी है तो अभी हम दो जा रहे हैं मैंने पना जूता यहीं पर खोल दिया देख रहे हैं कितना अच्छा भी हुई यहां से दीख रहा है सामने नदी का पानी जमा हुआ है और यह पाहड है बहुत सारे लोग आज इस पाहड से उचल का डाई भी मानने वाले हैं और काफी अच्छा सुन्दर सभी हुआ रहा है सामने नदी के बड़े बड़े पत्थर अरव देखिए देख सकते हैं यही हम लोग का पिकिनिक स्पोर्ट रहेगा यहां पर लेप साइड में चूला बन रहा है और यहीं पर अभी हम लोग सब कुछ काटेंगे चिटेंगे सबजी को पूरी अच्छा दो गॉल नहीं दीकरा जो रहे है पूरी हो रहा है पूरी हो रहा है यह कैसा पूरी हो रहा है यह कैसा पूरी हो रहा है जो गोल नहीं हुआ है जो पूरी हो इसे होगा आप कहा का कारी को रहे है कि गाउं काई है कि अधिके फ्रेंट्स अभी पूरी और सब्जी खाया जा रहा है कैसा लग रहा है खा के खतम कर दिया आप चलिए इधार देखते हैं फोगु भाई अब भी खा दिये खा रहे हैं कैसा बना टेस्टी बनाए या नहीं टेस्टी बनाए चलिए ठीक है चलिए मौनिंग का ब्रेकफास्ट करने के बाद सबी लोग अभी लग चुके हैं लंच की तैयारी में देख सकते हैं कि सबी को अपना-पना काम दिया गया है कोई बंधगों भी काट रहा है तो कोई मटर तो कोई रसुन तो कोई प्याज कोई भरवट्टी यह देखिए अभी यहां पर चावल पक रहे हैं काफी गर्मी है कोई दूदेना प्रवटीर कोई दूदे में चावल अदो जोगा में उतकाई आए अपना दो कोई टा सबाद का रहा हैं हाई गाई कर दो बता है कि अज़ा निया जुटार पर जंगा हुआ है कर दो कर दो कर देखर लोग भी नहां रहा है खाना होना रेडी हो चुका है अब आस नहां के खाना ही है तो अभी हम लोग भी नहां लेंगे कर दो तो कर दो यह देखिए अभी सबकोई रेडी है खाने के लिए यह हमारा फोगु भाई बीच में है रामु भाई सुबव महिया दे रहे हैं अब भोगु भी यह भोट महनद के उनको थोड़ा जादा दीजिएगा लंज करने बाद थोड़ी सी थकान मिटाने के लिए हम लोग सभी लोग लेटे हुए हैं耗ु देख देखें लेटे देखें से सूरज भी ढलने लगाया हैं तो सूरज ढलने वाली है तो हम लोगों ने सोचा क्यों ना साम के वाड़ ठंड पड़ेगी क्यों गर्मा गरम खुछ बनाया जाए तो हम लोगों बेगन की पकोड़ी बनाने का डिसिजन लिया तो उसके लिए सारी तैयारिया भी हो चुकी है तो चलिए देखते हैं का रिस? तो दोस्तो फाइनली पिकनिक खत्म हो चुका है उलोका ये देखिये जिस हम लोग ज़ादी जला खत्मकर रहें पिकनिक को और बिकनिक खत्म हो चुका है नरे तब आने वाला साल ओर होगा या नहीं अज़गा आश्चे वोछॉर तो देख रहे हैं दोस्तों आज के वीडियो में पस इतना ही मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में अब तक के लिए बने रहे हैं मेरे परिच्छब लोग चैनल के साथ थैंक्यू